नमस्ते, मैं प्रवीण सेवर आप सभी का आर एन पचपन लाइव स्टॉक डिप्लोमा कॉलेज के इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूँ।
गैमेटोजेनेसिस। आज हम गैमेटोजेनेसिस के बारे में जानेंगे। गैमेटोजेनेसिस क्या होता है? अगर हम गैमेटोजेनेसिस वर्ड को दो भागों में बांट के देखें तो दो, इससे दो वर्ड निकल के पृथक होते हैं। एक है गैमेट्स और दूसरा है जीनेसिस। अगर गैमेट्स का मतलब होता है युग्मक और जीनेसिस का मतलब होता है निर्माण की प्रक्रिया। युग्मक, जैसा कि आपको पता है, युग्मक दो प्रकार के होते हैं, नर युग्मक व मादा युग्मक। तो युग्मकों के निर्माण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? गैमेटोजेनेसिस। तो युग्मकों के निर्माण की प्रक्रिया को गैमेटोजेनेसिस कहते हैं। Testis and ovary produce male and female gametes by gametogenesis. जो टेस्टिस होते हैं और जो ओवरी होती है वो क्या करती है? मेल व फीमेल यानी नर व मादा गैमेट्स को गैमेटोजेनेसिस प्रक्रिया के द्वारा निर्माण करती है। जो टेस्टिस होता है जो मेल गैमेट्स का निर्माण करता है और जो ओवरी होती है वो फीमेल गैमेट्स का निर्माण करती है। जो नीचे देखिए आप गैमेट्स, जो ये गैमेट्स हैं दो प्रकार के, एक है स्पर्मेटोजोवा, ये स्पर्मेटोजोवा और दूसरा है ओवा एग। जो ये स्पर्मेटोजोवा ये स्पर्म बोलते हैं जिसको कि हम, ये नर गैमेट्स हैं और जो ये ओवा है एग, एग भी बोलते हैं, अंडाणु भी बोलते हैं, तो ये क्या है? मादा युग्मक या मादा गैमेट्स। अब स्पर्मेटोजोआ स्पर्म के जो निर्माण की प्रक्रिया होती है उसको क्या बोलते हैं? SPERMATOGENESIS. और जो ओवा या अंडाणु के निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं हम ऊजेनेसिस। तो हम आज SPERMATOGENESIS के बारे में जानेंगे। तो क्या होता है SPERMATOGENESIS? नाम हिंदी में इसको बोलते हैं शुक्रजनन। देखो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, शुक्र, शुक्र यानी शुक्राणु, जनन यानी शुक्राणुओं के निर्माण की प्रक्रिया। नाम से ही स्पष्ट है शुक्राणुओं के निर्माण की प्रक्रिया। शुक्र जनन की प्रक्रिया वृषण की जनन नलिका seminiferous tubules में होती है और यहीं पर यानी शुक्र जनन नलिका में ही विशिष्ट प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। कहने का मतलब है जो ये शुक्र जनन की प्रक्रिया होती है ये कहाँ पर होती है? शुक्र जनन की प्रक्रिया शुक्र जनन नलिका में होती है और यहीं पर क्या होता है, एक विशिष्ट प्रकार की दो कोशिकाएं पाई जाती है। देखो एक छोटा सा डायग्राम है इस पास में, ये जो डायग्राम है इसमें देखो आपको दो विशिष्ट, ये पूरा डायग्राम किसका है, शुक्र जनन नलिका का डायग्राम है। और जो ये दो सेल्स बता रहा हूं मैं आपको, शुक्र जनन नलिका में पाई जाने वाली दो विशिष्ट कोशिकाएं Sertoli cell और Spermatogonia. आगे हम ये SPERMATOGENESIS के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो Sertoli cell और Spermatogonia दोनों की अपनी अपनी कुछ विशिष्टताएं हैं। तो जो ये Spermatogonia होती है, ये देखो आपको यहाँ पे नजर आ रही है Spermatogonia, जो ये Spermatogonia है, ये यहाँ पे Spermatogonia है, यहाँ पे लिखा हुआ स्पर्मेटोगोनियम। जब ये एक यानी स्पर्मेटोगोनियम एक बहुवचन शब्द है और Spermatogonia को हम एक, एक वचन शब्द मानते हैं। स्पर्मेटो, ये जो इसका ये पूर्ण, ये सारे स्पर्मेटोगोनियम है, ये सारों को मिला के क्या बोलते हैं इसको, स्पर्मेटोगोनियम। अगर हम किसी एक, जैसे हम किसी एक की बात करेंगे, यहाँ पे एक सेल की बात करेंगे तो वो एक सेल क्या है, Spermatogonia. इसमें कंफ्यूजन की बात नहीं है, स्पर्मेटोगोनियम और Spermatogonia एक ही चीज़ है। जो स्पर्मेटोगोनियम है वो एक बहुवचन शब्द है और Spermatogonia है जो एक एक वचन शब्द है। तो और एक हमें पास में दिखाई दे रही होगी विशिष्ट प्रकार की सेल, Sertoli cell. देखो यहाँ से जो स्पर्मेटोगोनियम है, यहाँ से ये शुक्राणुओं का निर्माण हो रहा है और ये शुक्राणु निर्माण होके इस Sertoli cells में, देखो Sertoli cell की तरफ आकर्षित हो रहे हैं या Sertoli cells में ज़्यादा है, स्पर्मेटोगोनियम में नहीं है बल्कि Sertoli cell की तरफ है। तो कहने का मतलब है स्पर्मेटोगोनियम है या Spermatogonia है जो कि शुक्राणु के निर्माण के निर्माण में सहायक है, बल्कि जो ये Sertoli cell है ये क्या करती है, इन्हीं शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करती है। जो शुक्राणुओं को शुक्रजनन नलिका में निर्माण के बाद भी रहते हैं तो उनको पोषण की आवश्यकता होती है, अगर पोषण नहीं मिलेगा तो ये मृत हो जाएंगे, ये काम के नहीं होंगे। तो जब तक ये शुक्राणु आगे इनको बाहर शरीर से बाहर स्खलित नहीं किया जाता है तब तक ये इसी शुक्रजनन नलिका में पड़े रहते हैं शुक्राणु। और जब ये पड़े रहते हैं तो ऐसा तो है नहीं पड़े रहेंगे तो ये मृत नहीं होंगे, तो इनको पोषण की आवश्यकता होती है। तो जो ये Sertoli cells होती हैं ये इन शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करती है। तो ये यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा इस डायग्राम के माध्यम से कि ये जो Sertoli cells ये यहाँ पे हैं, इसमें ये शुक्राणु जो जा रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, इसकी तरफ आकर्षित क्यों है, क्योंकि यहीं से इसको क्या मिलता है, पोषण मिलता है। और जो ये Spermatogonia जो कि हम आगे जाएंगे, आगे पढ़ेंगे विस्तार से, तो उसके बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा Spermatogonia क्या है।
फिर है, अगर हम आगे शुक्र जनन की प्रक्रिया पढ़ेंगे तो जो शुक्र जनन की क्रिया है उसको दो चरणों में बांटा गया है। पहला चरण है शुक्र, शुक्राणु पूर्व, यानी formation of spermatids, शुक्राणु पूर्व का निर्माण किस प्रकार होता है, और दूसरा है इसका चरण है शुक्राणु जनन, Spermiogenesis. ध्यान रखना इसमें दो वर्ड बहुत कंफ्यूजन करने वाले होते हैं, SPERMATOGENESIS जो कि ये है SPERMATOGENESIS, और एक नीचे वर्ड दिया हुआ है Spermiogenesis, इसको शुक्राणु जनन भी बोलते हैं या इसको हम शुक्रकायंतरण भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं इसको हम? ये देखो दो वर्ड, Spermiogenesis और SPERMATOGENESIS, नाम में, नाम में ही फर्क है, शुक्राणु जनन और शुक्र जनन। स्पर्मेटोजी, SPERMATOGENESIS का मतलब होता है शुक्र जनन और शुक्राणु जनन Spermiogenesis, या इसको हम शुक्र कायांतरण भी बोल सकते हैं। तो नेक्स्ट अगले चरण में तो हम सर्वप्रथम पढ़ेंगे शुक्राणु पूर्व क्या, शुक्राणु पूर्व का निर्माण किस प्रकार होता है, और यही शुक्राणु पूर्व होता है जो आगे जाके शुक्राणु जनन Spermiogenesis के द्वारा किसका निर्माण करेगा, शुक्राणु का निर्माण करेगा। तो अब शुक्र, शुक्राणु पूर्व का निर्माण को भी आगे तीन चरणों में बांटा गया है। तो ये तीन अवस्थाएं होती है, गुणन अवस्था, वृद्धि अवस्था और परिपक्वन अवस्था। जैसा ये सारी जो अवस्थाएं हैं, ये सारी नाम अपने नाम में इसका अर्थ छुपा हुआ है। गुणन अवस्था यानी गुणा, वृद्धि अवस्था यानी ग्रोथ करना, परिपक्व अवस्था यानी मैच्योर, परिपक्व होना। यहाँ पे आगे एक छोटा सा डायग्राम दिया हुआ है जिसमें हम गुणन अवस्था, परिपक्वन अवस्था और जो ये वृद्धि अवस्था, इन तीनों अवस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे। और यहीं पे इस चीज के बारे में पढ़ेंगे कि शुक्राणु जनन का निर्माण कहाँ से होता है, किस प्रकार होता है, कौन सा विभाजन पाया जाता है, किस अवस्था में कौन सा विभाजन पाया जाता है। तो सर्वप्रथम हम देखते हैं गुणन अवस्था के बारे में। तो जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, ये लिखा हुआ है स्पष्ट गुणन अवस्था और इसके नीचे लिखा हुआ है समसूत्री विभाजन। तो गुणन अवस्था में क्या होता है, गुणन अवस्था में समसूत्री विभाजन होता है। तो देखो जो एक यहाँ पे नाम आ रहा है प्रीमोर्डियल सेल, इसको बोलते हैं आदि जनन कोशिका। जो ये प्रीमोर्डियल सेल्स होती हैं, ये प्रीमोर्डियल सेल्स जो कि ये कहाँ पे होती है, जो ये प्रीमोर्डियल सेल्स आप जैसे मैंने पहले बताया था जो Spermatogonia होती है, वो ये प्रीमोर्डियल सेल्स Spermatogonia ही है। जो इसका प्राथमिक सेल होती है उसको बोलते हैं, जो स्पर्मेटिड्स की सॉरी Spermatogonia की जो प्राथमिक सेल होती है उसको हम बोलते हैं प्राइमरी या प्रीमोर्डियल जर्म, जर्म सेल, आदि जनन कोशिका।
और देखो इसमें लिखा हुआ है ये कोशिकाएं टू एन होती हैं, टू एन यानी द्विगुणित कोशिकाएं होती हैं। और गुणन प्रावस्था द्विगुणित से इसका निर्माण टू एन से टू एन ही बन रही है। देखो ध्यान रखना यहाँ पे ये टू एन है और इससे आगे टू एन ही बन रही है, यानी मान लो इसमें छियालीस गुणसूत्र हैं तो इसमें भी आगे जाके छियालीस गुणसूत्र ही होंगी। तो ऐसा विभाजन कौन सा होता है जिसमें द्विगुणित से द्विगुणित कोशिका का ही निर्माण होता है, यानी समसूत्री विभाजन। तो इसमें जो पहली अवस्था होती है गुणन अवस्था, इसमें क्या होता है, जो Spermatogonia होती है, जो जो Spermatogonia होती हैं जो कि क्या करती हैं, समसूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होती है और दो से चार, आठ से चार से आठ, आठ से बारह, इसी प्रकार हजारों लाखों लाखों की संख्या में इसका निर्माण होता है। फिर आगे हम देखते हैं इसकी अगली व्यवस्था होती है, जो देखो यहाँ पे ये प्रीमोडियल सेल से किसका निर्माण हो गया, Spermatogonia या शुक्राणु जनन कोशिका। अगली अवस्था में हम देखते हैं वृद्धि प्रावस्था। वृद्धि प्रावस्था में क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है वृद्धि। वृद्धि का मतलब आप सभी को बताइए, वृद्धि यानी ग्रोथ, ग्रोथ फेज। तो ये दूसरी अवस्था कौन सी है, ये दूसरी अवस्था कौन सी है, ग्रोथ फेज। देखो ऊपर बनाए हुए जो गोले हैं और जो नीचे मैंने ये ग्रोथ फेज में गोला बनाया है, ग्रोथ फेज में हालांकि किसी भी प्रकार का विभाजन नहीं होता है, परंतु ग्रोथ फेज में क्या होता है, जो ग्रोथ फेज में जो ये सेल होती है ये अपने आप को वृद्धि करती है, अपने आप में ही वृद्धि करती है, जिसके कारण इसमें जो इसका जेनेटिक मटेरियल है यानी अनुवांशिक पदार्थ है वो भी क्या होगा, जो भी डबलिंग होनी है उसका डबलिंग होना है, डीएनए का रिप्लिकेशन होना है, जो भी प्रक्रिया होती है जो इस वृद्धि प्रावस्था में होती है, और ये अपने आप का अपने साइज में थोड़ी बड़ी हो जाती है। साइज में बड़ी होने का मतलब यही है जो कि आगे जाके जो नई कोशिकाएं का निर्माण होगा वो आसानी से हो पाए। छोटी कोशिका है उसके दो भाग हो जाएंगे तो उसके समतुल्य कोशिका आगे निर्माण नहीं हो पाएगी। तो वृद्धि प्रावस्था में क्या होता है, वृद्धि प्रावस्था में ज़्यादा कुछ नहीं होता, किसी प्रकार का विभाजन भी नहीं होता, बल्कि वृद्धि प्रावस्था में केवल एक सेल जो होती है वो अपने आप में वृद्धि करती है। तो शुक्रजनन जो Spermatogonia है, जो गुणन प्रावस्था के बाद अंतिम रूप से बनने वाली सेल होती है Spermatogonia, जो आगे वृद्धि प्रवस्था में प्रावस्था में प्रवेश करती है, और यहीं से ये आगे जाके जो वृद्धि पूर्ण रूप से वृद्धि करके जो सेल बनती है उसको बोलते हैं हम प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट यानी प्राथमिक शुक्राणु कोशिका। अब यहाँ जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से ये सेल, ये कोशिका होती है जो अपने तीसरे फेज मैच्योरेशन फेज या परिपक्वन प्रावस्था में चली जाती है। अब यहाँ से जो इसका, यहाँ से इसमें जो प्रक्रिया होती है थोड़ी जटिल होने लग जाती है। जो इसके परिपक्वन प्रावस्था के बाद वाली जो भी है प्रोसेस वो थोड़ी थोड़ी जटिल होती है, क्योंकि आपको पता है समसूत्री विभाजन में तो सिंपल है, टू एन है, द्विगुणित है तो द्विगुणित से द्विगुणित बनेगी। लेकिन अर्धसूत्री विभाजन में अर्धसूत्री विभाजन थोड़ा समसूत्री से डिफिकल्ट है, कठिन है। तो स्वाभाविक रूप से जो ये परिपक्वन प्रावस्था है, जो ये परिपक्वन प्रावस्था है वो थोड़ी कठिन प्रावस्था है और थोड़ी बड़ी प्रावस्था है। तो जो परिपक्वन प्रावस्था का फर्स्ट फेज होता है अर्धसूत्री विभाजन, तो देखो यहाँ पे टू एन है यानी द्विगुणित सेल है। द्विगुणित सेल कौन सी है? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है द्विगुणित, जो आगे जाके क्या होती है, अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा दो और नए सेल का निर्माण करती है। ये जो Spermatogonia ये तो लाखों की संख्या में बनते हैं, उसी में से हम एक सेल के बारे में ही अध्ययन कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि भाई एक सेल का ही निर्माण होता है जो आगे वृद्धि विकास कर रही है। हम अध्ययन के लिए, अध्ययन की सुविधा के लिए केवल एक सेल के बारे में ध्यान रख रहे हैं, सभी का साथ में अध्ययन नहीं कर सकते ना। तो जो ये अर्धसूत्री विभाजन है, अर्धसूत्री विभाजन की फर्स्ट अवस्था, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट, जो परिपक्वन अवस्था, वृद्धि अवस्था के बाद परिपक्वन अवस्था, परिपक्वन अवस्था में क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट होता है। जो प्राथमिक शुक्राणु कोशिका होती है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, जो आगे क्या करती है, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट के द्वारा विभाजन करती है, जो टू एन से यानी द्विगुणित से एन अगुणित कोशिकाओं में बदल जाती है। तो देखो यहाँ पे द्विगुणित है और ये आगे कोशिकाएं जाके किसमें बदल गई, एन यानी अगुणित कोशिका में बदल गई। तो यहाँ से एक नया मोड़ आता है। फिर है, फिर जो ये प्राथमिक शुक्राणु कोशिका प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है, जो आगे दो भागों में विभक्त होकर क्या बन जाती है, द्वितीयक शुक्राणु कोशिका यानी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। ध्यान रखना ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट हो जाती है अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट के बाद, जो ये अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट के बाद कौन सी कोशिका का निर्माण होता है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। अब यही सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड होता है, एन से एन बनती है, यानी वह विभाजन कौन सा है जिसमें अगुणित से अगुणित कोशिका बनती है, वह विभाजन है अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड। तो अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड में क्या होता है, जो अगुणित से अगुणित कोशिका का ही निर्माण हुआ। देखो ये जो अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड है और समसूत्री विभाजन सेकेंड है, जैसा हमने पहले, हम जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं कोशिका विभाजन के बाद, कोशिका विभाजन के समय के जो द्विगुणित से द्विगुणित बनती है तो समसूत्री विभाजन है, और उसी प्रकार जो अर्धसूत्री विभाजन का सेकेंड पार्ट है, अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड, उसमें फर्क इतना ही है, समसूत्री में तो द्विगुणित से द्विगुणित बनती है, अर्धसूत्री में अगुणित से अगुणित यानी एन से एन कोशिका, जिस जैसे मान लो यहाँ पे 46 क्रोमोसोम थे, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट हुआ तो आधे आधे दो भागों में बढ़ गई, दोनों कोशिकाओं में आधे आधे आ गई, तो 23 23 हो गई। अब यही जब अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड होगा तो वो कौन सी कोशिका है, द्वितीयक शुक्राणु कोशिका यानी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है। तो जो ये द्वितीयक शुक्राणु कोशिका, इसमें अर्धसूत्री विभाजन सेकंड हुआ, जिसमें एन से एन कोशिका का निर्माण हुआ, यानी जो ये अगुणित से अगुणित कोशिका का ही निर्माण हुआ। अब जो अर्धसूत्री विभाजन सेकंड में ये अंत में कितनी कोशिकाएं बन जाती है? चार कोशिकाएं बन जाती है। अब ये चारों कोशिकाएं क्या कहलाती है? स्पर्मेटिड्स। क्या कहलाती है? स्पर्मेटिड्स। अब इसको क्या बोलते हैं? शुक्राणु पूर्व। यहाँ देखो, यहाँ पे क्या हो गया? शुक्राणु पूर्व का निर्माण हो गया। तो इसमें हमने जैसे देखो, ये पहले पीछे शुक्राणु, इसको दो चरण होते हैं, एक है शुक्राणु चरण, इसके दो चरण होते हैं, एक तो शुक्राणु पूर्व और दूसरा है शुक्राणु जनन। तो देखो यहाँ तक जो हमने यहाँ तक पढ़ा है, जो ये शुक्राणु पूर्व, तो यहाँ तक इसका किसका निर्माण हो गया? शुक्राणु पूर्व का निर्माण हो गया। अब जो आगे हम पढ़ेंगे वो क्या है? इसकी द्वितीय चरण है। शुक्र जनन का प्रथम चरण है शुक्राणु पूर्व का निर्माण, तो हमने यहाँ पे शुक्राणु पूर्व का निर्माण हो गया है। अब आगे हम शुक्राणु जनन पढ़ेंगे, Spermiogenesis पढ़ेंगे। ये जो दो वर्ड है मैंने बताया कंफ्यूजन पैदा करने वाले हैं, Spermiogenesis और SPERMATOGENESIS. तो जो Spermiogenesis है, शुक्र कायांतरण है या शुक्र जनन है, तो जो शुक्राणु पूर्व का निर्माण हुआ, तो ये शुक्राणु पूर्व क्या है? ये शुक्राणु पूर्व होते हैं, थोड़े अगतिशील होते हैं, भारी होते हैं। और जो आगे इनका शुक्राणु कायांतरण होगा, शुक्र कायांतरण होगा, जो ये शुक्राणु पूर्व से जो कि अगतिशील और भारी है, वो आगे जाके शुक्राणु का निर्माण करेंगे। तो वो जो शुक्राणु का निर्माण होगा वो शुक्राणु कैसा होगा? गतिशील भी होगा और थोड़ा हल्का भी होगा। तो ये जो प्रक्रिया होती है शुक्र पूर्व से शुक्राणु के निर्माण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? शुक्राणु कायांतरण कहते हैं। जो पीछे वाला डायग्राम है और ये डायग्राम दोनों सेम है, लेकिन ये थोड़ा अट्रैक्टिव है। तो इसमें देखो, ये स्पर्मेटोगोनियम है जो अर्धसूत्री विभाजन, सॉरी, जो समसूत्री विभाजन माइटोसिस के द्वारा गुणन करती है, यानी टू एन से टू एन सेल का निर्माण होता है। जो ये इस पर, जो आगे क्या है, जो स्पर्मेटोगोनियम और Spermatogonia दोनों एक ही चीज़ है। ये गोनियम है जो एक बहुवचन वर्ड है और ये जो Spermatogonia है ये एक वचन है। अब ये मल्टीप्लिकेशन फेज यानी गुणन प्रावस्था में क्या होता है, जब ये टू एन सेल से टू एन सेल का निर्माण होता है और ये समसूत्री विभाजन के बाद द्वारा होता है, जैसा हमने कोशिका विभाजन में पढ़ा है, समसूत्री विभाजन में क्या होता है, द्विगुणित से द्विगुणित सेल का निर्माण होता है। तो जो Spermatogonia है जो आगे जाके सेल ग्रोथ करेगी, तो ग्रोथ फेज में चली जाएगी कोशिका। ग्रोथ फेज में क्या होता है, जो डीएनए है, डीएनए का डीएनए आरएनए का निर्माण है, रिप्लिकेशन की प्रक्रिया है, जेनेटिक मटेरियल का डबलिंग होना, ये चीज़ें होती हैं किसमें, ग्रोथ फेज में। फिर आगे जाता है प्राइमरी। आगे जो ग्रोथ फेज होता है उसमें जो Spermatogonia से आगे जो सेल का निर्माण होता है वो क्या है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। इसमें क्या होता है, जो अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट है, ये विभाजन क्या है, कमी वाला विभाजन है।
और इससे जो है क्या होती है, टू एन से एन यानी द्विगुणित से अगुणित कोशिका का निर्माण होता है। और ये अर्धसूत्री विभाजन, जैसे मान लो इसमें 46 क्रोमोसोम है, तो जब ये सेल विभाजित होगी तो जिसकी पुत्री कोशिकाएँ हैं, डॉटर सेल है, उसमें क्या होगा, 23 23 क्रोमोसोम होंगे, यानी आधे आधे होंगे। तो इसमें कमी हुई ना, इसमें 46 थे, उसमें 23 और इसमें 23 हो गई। फिर ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट क्या होता है? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के बाद में अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट, मियोसिस फर्स्ट के बाद में एक निर्माण होता है किसका, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। और ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट आगे जाके अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड यानी मियोसिस सेकेंड करते विभाजन करते हैं। ये मियोसिस सेकेंड माइटोसिस के समान ही होता है। मियोसिस सेकेंड जो क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड समसूत्री विभाजन के समान ही होता है, बस फर्क इतना ही होता है इसमें द्विगुणित कोशिकाएँ होती है किसमें, माइटोसिस में, लेकिन मियोसिस यानी अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय में क्या होता है, जो ये अगुणित कोशिकाएँ आगे जाके अपने समरूप दो अगुणित कोशिकाओं का निर्माण करती है। तो जो आगे जाके इस आगे निर्माण होता है किसका होता है, स्पर्मेटिड या शुक्रपूर्व, और यही शुक्रपूर्व आगे जाके <clears throat> सेल में परिवर्तन लाते हुए, अपनी कोशिका में कुछ परिवर्तन लाते हुए स्पर्मेटो इस सॉरी Spermiogenesis प्रक्रिया यानी शुक्राणु पूर्व से शुक्राणु के निर्माण की प्रक्रिया को पूर्ण करते हैं, जिससे किसका निर्माण होता है, स्पर्मेटोजोआ यानी शुक्राणु का निर्माण होता है। यहीं पे शुक्राणु का निर्माण होता है और इसी के बाद में शुक्राणु जनन की प्रक्रिया हमारी पूर्ण हो जाती है। तो ये देख इस <clears throat> तो कोरोना वायरस जो बीमारी अभी चल रही है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए घर पे रहिए और सेफ रहिए। Thanks for watching.